जय हिंद विद्यार्थियों, क्या हाल चाल सब बढ़िया। चलते हैं आज की बेहतरीन सी क्लास की ओर, क्योंकि पिछली क्लास में मैंने महत्वपूर्ण तरीके से आपको बता दें आपको आर्टिकल्स नंबर 93, इसके अलावा लोकसभा के अध्यक्ष की शक्तियों के बारे में प्रमुख जानकारी देने का कार्य किया था, जो कि आपके एग्जाम के लिए तथा आपके जीवन के लिए अति महत्वपूर्ण होने का कार्य करता है। याद रखिएगा, यदि आप 2023 के अंतिम में एक बेहतरीन सी जॉब पाना चाहते हैं तो सीधे जुड़ जाएँ future academy X Y Z से, क्योंकि यह एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि आपको फ्री में सारी चीज़ें प्रोवाइड कराने का कार्य करता है। चाहे आपको बता दें हम स्टैटिक जीके हो, चाहे आपको बता दें history हो, चाहे polity हो, चाहे आपको बता दें biology है, किसी भी प्रकार की चीज़ें हो, आपको बिल्कुल फ्री में सभी चीज़ें प्रोवाइड कराने का कार्य किया जाता है और पूरा प्रयास किया जाता है कि आपके जीवन में कष्ट उत्पन्न ना हो। याद रखें, बस आप इस बात पर विशेष फोकस रखें कि यदि यदि आप सोच रहे हैं इस बात को कि सिलेक्शन पाना एक हलवा है, तो ये बात गलत है। आजकल सिलेक्शन इतना आसान नहीं है, क्योंकि आप भी वही दौड़ में दौड़ने वाले हैं जिनमें लाखों बच्चों दौड़ रहे हैं। ठीक है, लाखों बच्चों पहले से दौड़ रहे हैं, आप भी उस भीड़ में शामिल हो जाएँगे यदि आप अच्छे से पढ़ाई नहीं करेंगे, क्योंकि कंपटीशन की लाइन में भीड़ बहुत है, लेकिन पढ़ने वालों की संख्या कहीं ना कहीं कम है। पढ़ते तो सभी हैं, परंतु रिवीजन सभी नहीं करते। याद रखिएगा, आप कह रहे हो कि सर पढ़ते तो सब हैं, भैया पढ़ते तो सब हैं, परंतु रिवीजन सब नहीं करते हैं, और वो कहीं ना कहीं पीछे और पीछे और बिल्कुल पीछे ही होते जाते हैं। ठीक है, चलते हैं अपनी बेहतरीन सी क्लास की ओर। भैया मैं बता रहा हूँ, रिवीजन करते रहना, चैनल को सपोर्ट बनाए रखना। डेली क्लासें मिलती हैं आपको, बहुत कम रेयर केस में आपको क्लासें ना मिले ऐसा हो सकता है, परंतु सभी आपको क्लासें मैं आपको प्रति टाइम पर देने का प्रयास करता हूँ, जिससे कि आपके जीवन में कष्ट उत्पन्न ना हो। और देखेंगे कितनी जानदार शानदार क्लास है, देख लेते हैं। अगर बात करें अध्यक्ष की दंडात्मक शक्तियाँ, अगर हम अध्यक्ष की दंडात्मक शक्तियों के बारे में प्रमुख रूप से बात करें, यदि हम बात करें प्रमुख रूप से अध्यक्ष की दंडात्मक शक्तियों के बारे में, तो पहला पॉइंट यहाँ पर प्रमुख रूप से बताया गया है, प्रमुख रूप से बताया गया है अनुशासनहीनता करने वाले सदस्यों को निलंबित कर सकता है। कौन? अध्यक्ष कर सकता है। यानी आप अनुशासन के विरुद्ध काम कर रहे हैं, कोई ऐसा काम कर रहे हैं जो कि अनुशासनहीन, यानी आप अनुशासन नहीं बनाए हैं, कोई ऐसा काम कर रहे हैं जो अनुशासन के विपरीत है, तब उस समय आपको अध्यक्ष जो है वो सदस्य से क्या कर सकता है, निलंबित कर सकता है। याद हो गई, समझ में आ गई। अगला पॉइंट देखो, यदि कोई सदस्य बिना अनुमति के लगातार 60 दिनों तक अनुपस्थित है। भैया कुछ कुछ ऐसे सदस्य होते हैं ना जो कहते नहीं गर्रा जाते हैं, हमारी बुंदेलखंड की भाषा में बोलते हैं गर्रा जाते हैं। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो गर्रा जाते हैं, उन्होंने ना अनुमति लेनी है ना कच्चू करनी है, गोल हो गए भाई साहब, उन्होंने कहा जो होगा देख लेंगे, कतई वो है थोड़ी ना है। तो ऐसे भी लोग होते हैं। अब वो अगर साठ दिन तक अनुपस्थित रहे, यानी प्रस्तुत नहीं हुए, और उसकी सदस्यता क्या कर दी जाएगी, रद्द कर दी जाएगी। और भैया बिना अनुमति के, नोटेड your point भैया, बिना अनुमति के साठ दिन तक वह अनुपस्थित रहे तो उनकी अध्यक्षता को, सॉरी सदस्यता को, सदस्यता को रद्द कर दिया जाएगा। प्रमुख बात तो यह है। इस कारण कहीं ना कहीं जो सदस्य होते हैं वो डर में रहते हैं कि ऐसा ना हो कि साठ दिन से ज़्यादा हो जाए अनुपस्थिति, तो पहुँच जाते हैं टहलते टहलते। कहते हैं अपने यहाँ तो क्या है ना, टारा बटोरी चलती है। क्या आपको बता दें, कुछ लोग टारा बटोरी करते हैं, तो कुछ सदस्य ऐसे होते हैं, आपको पता है ना, कुछ लोग अच्छे होते हैं। दो हर चीज के दो पहलू होते हैं, अगर सिक्के का एक पहलू चित्त होता है तो दूसरा पहलू पट्ट भी बोला जाता है। उसी प्रकार आपको बताएँ, कुछ सदस्य बहुत अच्छे होते हैं, आपको बता दें उनकी, उनके पूरे पूरे अगर हम पूरे शासन की बात करें या पूरे अध्यक्षता की या पूरे सदस्यता की बात करें तो शायद ही उन्होंने छुट्टी की हो, लेकिन कतई कुछ ऐसे होते हैं उनने अपने पूरी सदस्यता में, और मुश्किल ही है कि उनने भैया कछु दिन दए हूँ, चले जा रहे हैं, टारा बटूरी कर रहे हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं, है ना, ये बात होती है। अगर मैं बताऊं, यदि कोई सदस्य बिना अनुमति के लगातार साठ दिन तक अनुपस्थित रहता है तो उसकी सदस्यता को रद्द कर दिया जाएगा। अब आती है तीसरी, दल बदल के आधार पर सदस्यता को रद्द करना। ये दल हमारे हमारे बुंदेलखंड में तो कहते हैं, ये तो क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, ध्यान नहीं आ रहा है, अरे क्या बोलते हैं उसको, कोई किसी को याद आ रहा हो तो कमेंट में लिख के बताना, बुंदेलखंड में क्या बोलते हैं दल बदल को। ऐसा एक और बात कभी एक वाक्य और कहा जाता है, कहते हैं बिना तरीका लूटा, कभी इधर लुढ़क जाए और कभी इधर लुढ़क जाए, ऐसे कुछ लोग होते हैं। अगर दल बदल की नीति को बताएं, वो दल बदल के आधार पर सदस्यता भी रद्द की जा सकती है। और जब ये दल बदल का कानून लगता है कि मतलब जब जीते तो दूसरे की तरपन होने को चले गए, यानी आप चुनाव में जीत गए और कह रहे नहीं हम इस पार्टी से नहीं इस पार्टी से हैं, तो ये इस पार्टी में जाएंगे हम, तो ये किसकी हो जाएगी, कहना सर ये दल बदल की नीति हो जाएगी, और दल बदल की नीति के तहत आपकी सदस्यता को रद्द कर दिया जाएगा। अगर प्रमुख रूप से बात करूं आर्टिकल नंबर 98 की, तो यहाँ पर लिखना लिखा है संसद का सचिवालय। संसद के सचिवालय की अगर प्रमुख रूप से चर्चा की गई है तो आर्टिकल नंबर 98 में संसद का सचिवालय की चर्चा प्रमुख रूप से बताया गया है। आगे अगर बात करें 99 की, आर्टिकल नंबर 99 की, तो सदनों के शपथ की चर्चा, क्या सदनों के शपथ की चर्चा किसमें की गई है, आर्टिकल नंबर 99 में। किसमें, आर्टिकल नंबर 99 में सदनों के शपथ की चर्चा की गई है। आगे देखो, अनुच्छेद नंबर हंड्रेड में, यानी गणपूर्ति में, गणपूर्ति की बात करें किसी भी सदन की कार्यवाही के लिए, अगर किसी भी सदन की कार्यवाही कर चल रही है या होने होने को है, चालू रखने के लिए एक बटे दस सदस्य का होना अनिवार्य है। एक बटे दस सदस्य भी नहीं होंगे तो समझ रहे हो, तो जो अध्यक्ष होगा वो कार्यवाही को क्या कर देगा, रोक देगा। जो अध्यक्ष होता है वो कार्यवाही को क्या कर देता है, रोक देता है। आर्टिकल नंबर हंड्रेड में, और सोचो एक दिन वो था, क्या बोलते हैं जिसको आपको बता दें, एक जनवरी का दिन था। क्या? एक जनवरी और 2023 का वो पहला दिन था जब हमने आपको बता दें polity की क्लास को प्रारंभ किया था। और आपको बता दें उस टाइम मैंने पढ़ाया था आर्टिकल नंबर वन। क्या बताया था? आर्टिकल नंबर वन। और आज आप देख रहे हैं आर्टिकल नंबर वन बताया था, और आज समय ये है कि आर्टिकल नंबर हंड्रेड पर हम पहुँच चुके हैं। कितने पर? हंड्रेड पर पहुँच चुके हैं। और एक से लेके हंड्रेड में आपको मैंने एक भी आर्टिकल नहीं छुड़वाया है। सभी आर्टिकल्स को प्रमुख रूप से डिटेल में पढ़ाने का कार्य किया है। अब आप सोचेंगे कि सर इतना डिटेल, हाँ भैया इतना डिटेल, क्योंकि आज मैं बता रहा हूँ ना, सिलेक्शन हँसी खेल नहीं रहा, हर किसी के बस की नहीं है, चीज़ों को डिटेल से पढ़ना पड़ता है। तो समझिए एक जनवरी 2023 का दिन था जहाँ पर मैंने क्लास स्टार्ट की थी, और आज आपको बता दें आज हंड्रेड, आपको बता दें आर्टिकल नंबर सौ पर हम पहुँच चुके हैं और जल्द ही पहुँच जाएँगे, polity को भी समाप्त करेंगे, इसके बाद ज्योग्राफी का प्रारंभ हम करने वाले होंगे। अगर हम बात करें अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष, सभापति, उपसभापति, सीएजी, इन्हें ही क्या बोलते हैं, संसद का अधिकारी बोला जाता है। अगर एग्जामिनर इस प्रकार क्वेश्चन करे कि बताइए संसद का अधिकारी किनको कहा जाता है, तो ऑप्शन में आपको दिख सकता है अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सभापति, उपसभापति, सीएजी, इनमें से एक ही होगा। ठीक है, याद रखिएगा। यही क्या होते हैं, अधिकारी होते हैं, क्योंकि आजकल एग्जाम में एग्जामिनर जो होता है घुमा घुमा कर क्वेश्चन करता है, मैं बार बार इस बात को कहता हूँ। अच्छा, आगे अगर हम बात करें तो यहाँ पर लिखा है संसद सदनीय सदनीय समिति। अगर हम बात करें सदनीय समिति के बारे में तो कहीं ना कहीं आर्टिकल नंबर 118 में तथा गठन की बात करें तो इसका गठन अध्यक्ष, इस चीज़ों को हम कल डिस्कस करेंगे विभिन्न रूप से, आपको बता दें डिटेल में इन चीज़ों को मैं कल बताऊंगा। इसके अलावा बात करूँ तो दो प्रकार होते हैं, एक स्थायी सदस्य, एक एक स्थायी होता है, एक अस्थायी होता है। आखिर ये क्या होता है, क्या नहीं होता है, इस पर कल आएगी डिटेल से वीडियो, आप देखना मत भूलिएगा। मेरा प्रयास रहता है कि जो 10 से 15 मिनट में आपकी लेता हूँ उसमें आपको कहीं ना कहीं कुछ बड़ा सा अच्छा सा सीखने को मिले, जिससे आप एग्जाम में जब बैठें तो आपको कहीं ना कहीं लगे कि नहीं, मैंने ये चीज़ सर से पढ़ी रखी है।
ठीक है, चलते हैं एक बार रिवीजन की ओर बेहतरीन से। अगर बात करें अध्यक्ष की दंडात्मक शक्तियों के बारे में तो अनुशासनहीनता करने वाले सदस्य को निलंबित कर सकता है। यदि कोई सदस्य बिना अनुमति के लगातार साठ दिनों तक अनुपस्थित है तो उसकी सदस्यता को रद्द कर दिया जाएगा। दल बदल के आधार पर सदस्यता भी रद्द हो सकती है। आर्टिकल नंबर 98 की बात करूँ तो संसद संसद का सचिवालय की बात की गई है। आर्टिकल नंबर 99 में बात करूँ तो सदनों में शपथ की चर्चा की बात की गई है। अनुच्छेद नंबर 100 में बात की गई है, किसी भी सदन की कार्यवाही चालू रखने के लिए एक बटे सदस्य का होना आवश्यक है। यदि इतने नहीं होते हैं तो कार्यवाही को रोक दिया जाता है अध्यक्ष द्वारा। अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सभापति, उपसभापति तथा सीएजी इनको ही संसद का अधिकारी कहा जाता है। और प्रमुख रूप से कल कल हम इनकी चर्चा प्रमुख रूप से करेंगे, इंपॉर्टेंट भी है कहीं ना कहीं। और एग्जाम की दृष्टि से तथा आपके जीवन की दृष्टि से, आपने सोचा है हम कभी ये क्यों कहते हैं कि एग्जाम की दृष्टि से तथा आपके जीवन की दृष्टि से? भैया याद रखिएगा, ये सारी चीज़ें आनी है आपके एग्जाम में, तो नंबर वन हो गया एग्जाम की दृष्टि से। नंबर टू होता है आपके जीवन की दृष्टि से। अगर इनको पढ़ लेंगे तो एक बेहतरीन सी जॉब होगी, और जब एक जॉब होगी तो जीवन कितनी, अब समझिए जीवन की दृष्टि से कितना महत्वपूर्ण हो गया, और आप जीवन में कहीं ना कहीं कामयाबी अर्थात विजय का परचम लहराने का कार्य कर रहे होंगे। तो याद रखिएगा, यदि आप विश्वास रखते हैं इस बात को कि नहीं मेरा सिलेक्शन होगा, तो सीधा सीधा जुड़ जाना है future Academy से, क्योंकि यहाँ पर कंटेंट डिटेल में दिया जाता है। भले ही थोड़ा लेट हो, भले कुछ समस्या आ जाए, भले ही कुछ टेक्निकल इशू हो जाए, परंतु क्लास नहीं रुकती है। क्या? परंतु क्लास नहीं रुकती है और प्रयास रहता है पूरा पूरा कि आपको क्लास दे दी जाए, आपके जीवन में आप कहीं ना कहीं आगे बढ़ जाएं। ठीक है, इन्हीं चंद शब्दों के साथ विदा लेना चाहूँगा। जो विद्यार्थी नए हैं वो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लेंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और शेयर करके आएंगे अपने यार दोस्तों और चाहने वालों के साथ, क्योंकि आज की जो वीडियो थी कहीं ना कहीं बेहतरीन, गजब और लाजवाब होने का कार्य कर रही थी। और इन्हीं चंद शब्दों के साथ विदा लेना चाहूँगा। जीवन में आनंदित रहिएगा और आगे बढ़ते रहिएगा। Thanks for watching. और इसका स्क्रीनशॉट प्रमुख तरीके से ले लीजिएगा। स्क्रीनशॉट नहीं चाहिए, स्क्रीनशॉट नहीं तो पीडीएफ चाहिए, तो पीडीएफ के लिए जल्दी से जाइए टेलीग्राम के लिंक पर क्लिक कीजिए और टेलीग्राम के माध्यम से भी हमसे जुड़ सकते हैं। अगर आप चाहें तो इंस्टा से भी मुझसे जुड़ सकते हैं। अजय 509 शर्मा के नाम से मेरी इंस्टा आईडी है, आप वहां पर जाके भी मुझसे विजिट कर सकते हैं। और आपके जो डाउट होंगे वो कहीं ना कहीं मैं पर्सनल देखूंगा और उनको सॉल्व सॉल्व मैं आपको कराऊंगा। ठीक है, इसी के साथ वीडियो को समाप्त करूंगा। ठीक है, जीवन में आनंदित रहो और आगे बढ़ते रहो। ठीक है, thanks for watching और जय हिंद जय भारत। स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिएगा, नहीं तो टेलीग्राम पे जुड़ जाएं।